ये वीडियो मेरी एक पूरी वर्ल्ड वॉर टू की सीरीज है, World War Two from beginning to end, उस सीरीज का एपिसोड 74 है। इस एपिसोड में हम बात करेंगे Nuremberg trials के बारे में। जब वर्ल्ड वॉर टू यूरोप में खत्म हुआ था तो जर्मनी के जो भी इंपॉर्टेंट बड़े नाजी लीडर्स थे या मिलिट्री लीडर्स थे, उनको सजा देने के लिए ये ट्रायल्स रखे गए। कहानी शुरू होती है 8 मई 1945 से। ये वो दिन था जब जर्मनी ने सरेंडर पे साइन कर दिया और यूरोप में सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया। और अब एलाइड लीडर्स के मन में और यहां तक कि एलाइड जो जनता भी थी उनके मन में भी ये था कि जितने भी नाजी लीडर्स या जर्मनी के मिलिट्री के जनरल्स पकड़े गए हैं उनको अब सजा देनी है। और इस बात को भी लेके एलाइड लीडरशिप के मन में अलग-अलग विचार थे। स्टालिन चाहते थे कि जो इतने लोग पकड़े गए हैं उसमें से जितने मिलिट्री वाले लोग हैं, कुछ नाजी टॉप लीडर्स हैं, उन लोगों को सबको इकट्ठा करके उनको एग्जीक्यूट किया जाए। फिर ब्रिटेन के चर्चिल वो भी चाह रहे थे कि बहुत सारे लोगों का Summary एग्जीक्यूशन होना चाहिए, मतलब जल्दी उनको एग्जीक्यूट कर दो बिना किसी ट्रायल के। बट अमेरिकन लीडरशिप चाहती थी कि जितने भी लोग पकड़े गए हैं, जिंदा हैं, उन लोगों को उनके खिलाफ एक केस चलाया जाए, उनके खिलाफ ट्रायल हो और फिर उनको सजा दी जाए। इसका दो फायदा होने वाला था। पहला चीज ये कि वो लोग ये इंश्योर करना चाहते थे कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जब जर्मनी हार गए थे तो जो जनता थी उनको ये बताया गया था, स्पेशली नाजी पार्टी ने, हिटलर ने ये बोला था जनता को कि हम लोग जीत रहे थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, बट हमारे नेताओं ने हमको धोखा दिया, आर्मी को धोखा दिया, इसीलिए हम हार गए। तो इस बार ट्रायल इसलिए करेंगे क्योंकि हम जनता के सामने सबूत लेके आएंगे कि सब कुछ इन्होंने गलत किया था और इसीलिए इनको सजा दी जा रही है। दूसरा रीजन ये था कि जब ये केस चलेगा और सारे जितने भी सबूत गवाह को सामने लाया जाएगा तो वो हमेशा के लिए डॉक्यूमेंट हो जाएगा और आगे आने वाली पीढ़ी जो है, इस जो यहाँ पे जो केस चला है और जिस तरह से गवाह पेश किए गए हैं, सबूत लाए गए हैं, उसको बेसिस पे रख के कोई भी फ्यूचर में इस बात पे क्वेश्चन नहीं कर सकता कि यहाँ पे जो केस चला था, जो ट्रायल्स हुए थे Nuremberg में, वो सही थे या गलत। इन ट्रायल्स के लिए जर्मनी में Nuremberg को इसलिए चुना गया क्योंकि वॉर के पहले हिटलर की पार्टी का Nuremberg ही वो जगह थी जहां पे प्रोपेगेंडा जो फैलाते थे वो लोग, उसकी मेन जगह Nuremberg थी। उसके अलावा Nuremberg में पैलेस ऑफ जस्टिस भी था और इस बिल्डिंग, ये काफी बड़ी बिल्डिंग थी और इसमें इतनी जगह थी कि उन्होंने 1200 कैदियों को वो कैद कर सकते थे। अगस्त 8, 1945 को चार countries, America, Britain, Soviet Union और फ्रांस, इन चारों कंट्रीज के जजेस, कुछ चुने हुए जजेस सामने आए और उन्होंने एक आईएमटी बनाया, इंटरनेशनल मिलिट्री ट्रिब्यूनल। इस ट्रिब्यूनल में उन्होंने एक चार्टर जो रिलीज किया उसमें उन्होंने ये कहा कि जितने भी टॉप नाजी लीडरशिप है, जो जर्मनी की मिलिट्री के लीडर्स हैं, जिनको पकड़ा गया है, उनके ऊपर जिन जिन चार्जेस पे केस चलेगा वो चार्जेस थे crimes against peace, crimes against humanity और कन्वेंशनल वॉर क्राइम। फिर अक्टूबर 18, 1945 को जो चार चीफ प्रोसिक्यूटर्स थे इन चारों कंट्री के, उन्होंने जो टॉप नाजी लीडरशिप थी और जर्मनी की मिलिट्री की लीडरशिप थी उनको उनके इंडाइटमेंट्स दिए कि किस किस बात पे आप पे केस चलेगा। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट लोग थे जैसे कि हरमन गोरिंग जो हिटलर के टाइम पे जर्मनी की एयरफोर्स का चीफ था, वो भी था कटघरे में। उसके अलावा रुडोल्फ हेस, जो नाजी पार्टी का डेप्यूटी लीडर था, फिर रिबेंट्रॉप जो हिटलर के टाइम जर्मनी का फॉरेन मिनिस्टर था, कार्ल डोनिट्स जो यू बोट की फ्लीट का कमांडर था, ग्रैंड एडमिरल था और हिटलर का सक्सेसर था as the head of state. उसके अलावा विलियम काइटल जो कि आर्म फोर्सेस का चीफ था, फिर एल्बर्ट स्पीयर जो कि आर्मामेंट ऑफिसर था। तो आप देखिए कि बड़े बड़े नाम थे और हिटलर के टाइम पे इन्होंने सारी टॉप पोजीशंस लेकर रखी थी, इनके खिलाफ ये सारे इंडाइटमेंट्स दिए गए। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट आदमी था मार्टिन बोरमन। ये बंदा हिटलर का एडजुटेंट था और इसीलिए ज्यादातर टाइम ये हिटलर के साथ ही रहता था और यही बंदा आगे सारे कमांडर्स को बोलता था कि क्या हिटलर के ऑर्डर्स हैं। इस बंदे को वो लोग जिंदा पकड़ नहीं पाए थे तो उसको एब्सेंशिया में उन्होंने केस चलाया था इसके ऊपर। मतलब ये आदमी यहाँ पे रहेगा नहीं, बट कहीं पे भी ये आदमी है, इसको भी पकड़ा नहीं गया है, इसको मरा हुआ घोषित नहीं किया गया है, तो इसलिए इसके खिलाफ भी केस चला। इन ट्रायल्स में लोगों के अलावा कुछ ऑर्गेनाइजेशंस पे भी केस चलाया गया था, जैसे कि गेस्टापो यानी कि सीक्रेट स्टेट पुलिस, फिर security services, SS, Reich cabinet, कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस थे जिनके खिलाफ यहाँ पे क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स की गई थी। तो 20 नवंबर साल 1945 को कुल मिला के 21 defendants कोर्ट में आए और उनके खिलाफ जितने इंडाइटमेंट्स थे उनको पढ़ा गया। इन पूरे ट्रायल्स में नाजी लीडरशिप का जो मेन बंदा था अडोल्फ हिटलर, उनके खिलाफ वो लोग ट्रायल नहीं कर पाए क्योंकि बैटल ऑफ बर्लिन के एंड में हिटलर ने सुसाइड कर ली थी। एग्जैक्टली हिटलर की डेथ कैसे हुई थी उसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो पूरी नाजी गवर्नमेंट के जो मेन लोग थे, हिटलर उसने सुसाइड कर ली थी, उसके बाद जोसेफ गोबल्स उसने भी अगले दिन सुसाइड कर ली थी, और फिर हाइनरिक हिमलर इसने भी सुसाइड कर ली थी जब इसको कैप्चर किया गया था। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि पूरा जो नाजी सिस्टम था उसके जो मेन तीन लोग थे वो ऑलरेडी मर चुके थे। उसके अलावा ट्रायल शुरू होने से पहले एक और आदमी था जिनको उन्होंने पकड़ा था, बट वो ट्रायल के पहले उसने सुसाइड कर ली थी। ये जो पूरा ये जो यहाँ पे ट्रायल्स बनाए गए थे इनको कंडक्ट करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि Nuremberg trials के पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ था मानव के इतिहास में कि बहुत सारे अलग-अलग देश साथ में आए थे कुछ क्रिमिनल्स को एक साथ प्रोसिक्यूट करने के लिए। इसका कोई प्रेसिडेंट नहीं था कि कैसे इसको करना है, इसलिए बहुत ही कंफ्यूजन हो रहा था, बहुत तकलीफों से ये फाइनली ये पूरा पैनल बनाया गया। और एक्चुअली देखिए इस पूरे जितने भी यहाँ पे डिफेंडेंट थे उनको दोषी पाने के लिए, उनके खिलाफ केस चलाने के लिए भी कोई एक जज नहीं था, एक पैनल लिया गया जिसमें बहुत सारे जजेस थे, इसलिए इसको ट्रिब्यूनल कहते हैं। और इनका जो जिस तरह से केस चलेगा उसको डिसाइड करने के लिए उन्होंने अमेरिका और ब्रिटेन का जो लॉ सिस्टम है उसको फॉलो किया। मतलब कुछ प्रोसिक्यूशन होगा, ऐसे लॉयर्स जो जिन्होंने ये जितने भी defendants हैं उनके खिलाफ बोलेंगे कि इनको सजा क्यों देनी चाहिए, वैसे ही कुछ डिफेंस लॉयर भी होंगे जो कि इन सारे defendants के फेवर में बोलेंगे कि क्यों इनकी सजा नहीं दी जानी चाहिए, इनको सजा कम मिलनी चाहिए, या फिर जो भी इन्होंने किया वो गलत नहीं था। इस तरह से डिफेंस लॉयर भी थे। इन पूरे ट्रायल्स में जो चीफ प्रोसिक्यूटर था वो अमेरिकन था, उसका नाम था रॉबर्ट एच जैक्सन। इस ट्रायल की एक और बहुत चैलेंजिंग बात यह थी कि इस पूरे ट्रायल में जजेस, वकील और जो डिफेंडेंट थे ये सारे लोग अलग-अलग लैंग्वेज बोलते थे। तो अब एक बात कैसे बोलें कि सब लोगों को समझ में आए, तो इसी वजह से इन ट्रायल्स के लिए पहली बार एक नई टेक्नोलॉजी का उन्होंने इन्वेंशन किया, जिसको आज हम बहुत आराम से यूज करते हैं, वो है इंस्टेंटेनियस ट्रांसलेशन। मतलब जैसे जैसे इंसान बोल रहा है ऑन द स्पॉट ट्रांसलेट करके किसी को कान में सुनाई पड़ेगा। इसलिए अगर आप Nuremberg ट्रायल्स की वीडियो देखेंगे, कोई डॉक्यूमेंट्री देखेंगे, इवन फोटोज देखेंगे, तो आपको नजर आएगा कि जितने भी लोग बैठे हैं सबके कान में एक हेडफोन जैसी चीज लगी हुई है। वो इसलिए क्योंकि जो भी कोई इंसान बोल रहा है वो मान लो कि इंग्लिश में बोल रहा है और यहाँ पे सामने गोरिंग बैठा है और उसको उसको तो ऑब्वियसली उसको इंग्लिश समझ में नहीं आती है, उसको जर्मन सुननी है, तो उसके कान में जर्मन में कोई बोल रहा है। तो इसी चीज को इंस्टेंट ट्रांसलेशन को करने के लिए आईबीएम ने दुनिया भर से कुछ टेलीफोन ऑपरेटर्स को रिक्रूट किया और उनका काम यही था कि कोई अगर एक इंसान खड़ा होकर बोल रहा है तो उसकी बात सुननी है और इंस्टेंटली ट्रांसलेट करके बताना है उन लोगों को जिन्होंने हेडफोन लगा के रखा है। तो हालांकि जो जज है वो इंग्लिश में बोल रहा है, बट यहाँ गोरिंग बैठा है, उसको जर्मन में अपने कान में सुनाई पड़ रहा था। अब बात करते हैं ट्रायल्स के दौरान एग्जैक्टली क्या हुआ। देखिए, आज हमको वर्ल्ड वॉर टू के बारे में बहुत कुछ पता है कि एग्जैक्टली क्या क्या हुआ था, बट उस समय का सोचिए 1945 में जब ये ट्रायल्स हो रहे थे तो लोगों को बस ये पता था कि बहुत डिस्ट्रक्शन हुआ है, बट एग्जैक्टली क्या हुआ है बहुत लोगों को पता ही नहीं था। इसीलिए जो सबूत पेश करना था उसमें सबसे इंपॉर्टेंट सबूत क्या था? कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स की फोटोज। जब एलाइड वेस्टर्न एलाइज ने, यानी कि ब्रिटेन और फ्रांस लोग जब आगे बढ़ रहे थे, जर्मनी को पीछे कर रहे थे, तो जहां जहां पे उन्होंने कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स देखे वहां पे उनको लोगों को आजाद किया, वहां पे उन्होंने फोटोज ली थी, वीडियोस बनाए थे। सिमिलरली जब ईस्टर्न फ्रंट पे जब सोवियत आर्मी आगे बढ़ रही थी तो उन्होंने भी बहुत सारे कैंप्स को लिबरेट किया था, तो उनके पास इसीलिए बहुत फोटोज और वीडियोस थे। वही फोटोज वीडियोस यहाँ पे दिखा के वो लोग बता रहे थे कि ये देखिए नाजी गवर्नमेंट ने क्या हालत किया है सिविलियंस का, ज्यूज का, और सिर्फ ज्यूज का ही नहीं, नॉर्मल भी ऐसे लोग जिनको वो लोग ट्रेटर कह रहे थे या फिर जो उनका साथ नहीं दे रहे थे, उनके खिलाफ कितना बुरा बर्ताव किया गया है, इस चीज का सबूत था। और ये ऐसे देखा जाए तो बहुत छोटी बात लगती है, बट उन सबूतों का पर्पस ये था कि हमेशा के लिए कभी भी जर्मनी में या किसी भी और कंट्री में ऐसा बोला जाए कि इन लोगों को फंसाया गया तो दिखाने के लिए उनके पास सबूत है। उसके अलावा इस ट्रायल के समय एक और इंपॉर्टेंट सबूत दिखाया गया, वो ये था कि जब उन्होंने सारे नाजी पार्टी के या फिर जर्मनी की जो वॉर मिनिस्ट्री थी उन बिल्डिंग को जब कैप्चर किया तो उसमें उनको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स मिले और उसके साथ साथ कुछ ऐसे टेप्स मिले, फोटोज मिली, जिनसे उनको और कंफर्म हुआ कि ये देखिए ये प्लान थे नाजी गवर्नमेंट के, अगर वो पूरा जीत जाते तो। इन सबूतों को इस करके जितने भी प्रोसिक्यूशन के लॉयर्स थे उन्होंने इल्जाम लगाए और उन इल्जाम को प्रूव किया सारे defendants के अगेंस्ट। ये ट्रायल काफी समय तक चला था, ऑलमोस्ट एक साल तक, और उसके बाद अगले साल 1 अक्टूबर 1946 को जो ट्राइब्यूनल था इन्होंने कुल मिला के 19 लोगों को कन्विक्ट किया और 3 लोगों को उन्होंने एक्विट कर दिया, मतलब उनकी गलती नहीं थी बोल के उनको छोड़ दिया। ये जो कुल मिला के जितने भी लोग कन्विक्ट किए गए थे इनमें से 12 को फांसी की सजा दी गई।
और तीन लोगों को लाइफ सेंटेंस और चार लोगों को 10 से 20 साल की सजा। जिन लोगों को फांसी की सजा हुई थी उसमें हरमन गोरिंग भी था। जिस दिन उसको फांसी लगने वाली थी उसके एक दिन पहले रात को उसके पास एक साइनाइड पिल थी जो उसने अपनी दवाइयों के डब्बे में छुपा के रखी थी। उस पिल को लेके उसने सुसाइड कर ली। इस इंसिडेंट के तुरंत बाद बाकी जितने भी लोग थे जिनको फांसी होने वाली थी उन सबको इकट्ठा किया गया और अगले दिन सबको फांसी लगा दी गई। तो इस तरह से Nuremberg ट्रायल्स को इसलिए लोग याद करते हैं कि इसमें जो बड़े बड़े नाजी लीडर्स थे जिन्होंने मेजर वॉर क्राइम्स किए थे उनको सजा हुई थी। बट ये अक्सर लोगों को पता नहीं होता कि Nuremberg ट्रायल्स बस इतने ही नहीं थे। ये जो ट्रायल्स थे ये मेजर वॉर क्रिमिनल्स के थे। इसके अलावा कुल मिला के 12 ट्रायल्स और भी हुए थे इसके बाद, जो दिसंबर 1946 से अप्रैल 1949 तक हुए थे। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट ट्रायल्स थे, डॉक्टर के ट्रायल्स, मतलब ऐसे लोगों को उन्होंने प्रोसिक्यूट किया था जो नाजी गवर्नमेंट में डॉक्टर थे और जो लोगों के खिलाफ, लोगों के ऊपर एक्सपेरिमेंट्स कर रहे थे। यानी ऐसे लोग जो नाजी गवर्नमेंट के दौरान जज थे, वकील थे और वो लोगों को कंगारू कोर्ट लगा के, मतलब बिना गलती के वो लोग लोगों को सजा दे रहे थे, उनको भी दिया गया। उसके अलावा इंडस्ट्रियलिस्ट के खिलाफ एक ट्रायल हुआ था जिसमें ऐसे नाजी गवर्नमेंट के दौरान जो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे जिन्होंने स्लेव लेबर करवा के, ज्यू से काम करवा के बहुत पैसा कमाया, इन सब लोगों के खिलाफ केसेस चले और कुल मिला के 177 defendants के खिलाफ केस चला था और 24 लोगों को फांसी दी गई। उसके अलावा 25 लोग ऐसे भी थे जिनको नॉट गिल्टी पाया गया और उनको छोड़ दिया गया। 20 लोगों को उम्र कैद हुई और 80 से ज्यादा लोगों को अलग अलग सेंटेंसेस दिए गए कि कुछ सालों के, कुछ सालों के। और ये जो लोगों को सजा दी गई थी इसमें से बहुत लोग ऐसे भी थे जिनको अपनी सजा पूरा होने से पहले ही माफी दे दी गई। इस तरह से Nuremberg ट्रायल्स पूरे वर्ल्ड वॉर टू के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है, क्योंकि ये पहली बार था जब इतने सारे देश के लोग एक साथ आए थे कलेक्टिवली कुछ लोगों को सजा देने के लिए। और इसीलिए लोग इसको इस तरह से भी याद करते हैं कि अगर आप गलत करोगे तो आपको सजा मिलेगी। उसके अलावा Nuremberg ट्रायल्स लॉ के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हिस्ट्री के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, बट आज भी दुनिया भर में Nuremberg ट्रायल्स को आप लॉ के पढ़ाई में 100% पढ़ोगे, क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें की गई जो आज भी आप इस्तेमाल करते हो इंटरनेशनल लॉ को लेके, इवन डोमेस्टिक लॉज को लेके। भारत में भी अगर आप लॉ की पढ़ाई कर रहे हो, जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं जो लॉ के स्टूडेंट्स हैं, वो इस बात को कंफर्म करेंगे कि उन्होंने Nuremberg ट्रायल्स के बारे में पढ़ा होगा। अगर आपको Nuremberg ट्रायल्स के बारे में और डिटेल में जानना है और स्पेशली अगर आपको उसका जो लॉ वाला एस्पेक्ट है उसके बारे में जानना है, तो मैं आपको एक बुक रिकमेंड करूंगा। उस बुक का नाम है the anatomy of Nuremberg trials. ये बुक एक्चुअली एक ऐसे वकील ने लिखी थी जो Nuremberg ट्रायल्स के समय वहीं पे था। ये वीडियो मेरी इस पूरी वर्ल्ड वॉर टू की सीरीज का एपिसोड 74 है। इसका जो नेक्स्ट एपिसोड है 75 और जो पिछला एपिसोड है उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और जो पूरी मेरी सीरीज है वर्ल्ड वॉर टू की उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।